इस वीडियो में आप सीटेट दिसंबर 2019 जिसका पेपर 8 दिसंबर 2019 को कंडक्ट हुआ था, उसमें का इंग्लिश का पार्ट देखने जा रहे हैं। इस पेपर के अन्य पार्ट्स को देखने के लिए इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों लैंग्वेज के किसी भी पार्ट में हिंदी, अंग्रेजी या फिर संस्कृत में आपके 15 अंक के अनसीन पैसेज से प्रश्न पूछे जाते हैं। ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसी में आपका आंसर छुपा होता है। तो इसको आप बड़े आसानी से 15 नंबर गेन कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग होता है। चलिए मैं उदाहरण के तौर पे आपको समझाता हूँ। जैसे कि आप स्क्रीन पर अनसीन पैसेज देख पा रहे हैं। सबसे पहले आपको इसको हल करते समय सीधे पैरा नहीं पढ़ना है। सबसे पहले आप प्रश्नों पर एक बार नज़र डाल लेंगे ताकि जब आप पैरा को पढ़ने जाएंगे तो उसमें उस प्रश्न से संबंधित जहां पर भी आएगा आपके माइंड में क्लिक कर जाएगा। इससे आपके समय की बचत होगी। तो सबसे पहले पैरा अनसीन पैसेज सॉल्व करने से पहले आप प्रश्नों पर एक बार जल्दी से नज़र जरूर डाल लेंगे करें। ये जो इस अनसीन पैसेज आप देख पा रहे हैं ये थोड़ा लंबा है, इस वजह से पढ़ना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन मैं आप लोग को थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं कि ये अनसीन पैसेज फ्रीडम पर आधारित है। पुराने समय से ही लोग फ्रीडम के लिए संघर्ष करते रहे हैं राजनीतिक तौर पे, या फिर यहाँ पर जानकारी दी गई है कि पूंजीवादी कंट्रीज़ में जहाँ इंडिविजुअल फ्रीडम थोड़ी बहुत एग्जिस्ट करती है, लेकिन कम्युनिस्ट कंट्रीज़ में जो साम्यवादी देश होते हैं वहाँ पर इंडिविजुअल फ्रीडम बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती है। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत से बातें कही गई हैं कि जो स्वतंत्रता के लिए लड़ते हैं उनको विभिन्न प्रकार के सेक्रीफाइस देने पड़ते हैं और उनको विभिन्न प्रकार से प्रताड़ित किया जाता है। उनके बोलने की आज़ादी, उनके आत्म अभिव्यक्ति की आज़ादी और ये सभी चीज़ें उनसे छीनी जाती हैं। तो यही कुछ इसका पूरा सार है। चलिए अब प्रश्नों के माध्यम से हल करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया, which method do authorities not use to suppress people fighting for freedom, यानी कि जो लोग स्वतंत्रता के लिए लड़ाई कर रहे हैं उनको किस नियम के आधार पर दबाया नहीं जाता है। इस पैरा के आधार पर ही आपको उत्तर देना है। तो पहला है इनक्विसिजन, इसका अर्थ ये होता है कि न्यायिक प्रक्रिया के तहत जांच करना। दूसरा है एक्स कम्युनिकेशन, जिसका अर्थ ये होता है धर्म से बहिष्कार कर देना। और तीसरा है परसुएशन, जिसका अर्थ ये होता है कि प्रोत्साहन देना। और चौथा है टॉर्चर्स, टॉर्चर्स आप जानते हैं प्रताड़ना करना। तो इस पैरा में परसुएशन यानी कि प्रोत्साहन का चर्चा नहीं किया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री परसुएशन इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, reaction against established religion promotes prompts people not to. पहला है ज्वाइन अदर रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, ये आपके पैरा में दिया गया है। दूसरा है टू स्टार्ट न्यू रिलीजन, तीसरा है फॉलो सम गुरु और चौथा है ज्वाइन सम कल्ट।
यानी कि जो पहले से इस्टेब्लिश्ड रिलीजन्स हैं उनमें अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो लोग इसके अगेंस्ट में क्या एक्शन लेते हैं। तो यहाँ पर इस पैरा के अनुसार option number two, to start new religion इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि जो किसी इस्टेब्लिश्ड रिलीजन से परेशान होते हैं वह किसी दूसरे धर्मगुरु को फॉलो करने लगते हैं या किसी पंथ को फॉलो कर ले लगते हैं, उनको ज्वाइन कर लेते हैं या फिर किसी अदर रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ जाते हैं। लेकिन इस पैरा में नया रिलीजन शुरू करने की बात नहीं की गई है, यानी कि to start a new religion इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, real freedom according to the author is. यहाँ पर ऑथर ने इनर फ्रीडम को यानी कि आंतरिक स्वतंत्रता को ही रियल फ्रीडम सही रूप से स्वतंत्रता की संज्ञा दी है, यानी कि 123वें का ऑप्शन नंबर टू रियल फ्रीडम इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस। पहला है, individual freedom does not exist at all in the capitalist countries, यानी कि पूंजीवादी देश में इंडिविजुअल फ्रीडम एग्जिस्ट नहीं करती है। दूसरा दिया गया है, people do not have individual freedom in communist country, यानी कि साम्यवादी देश में इंडिविजुअल स्वतंत्रता एग्जिस्ट नहीं करती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पहला वाला गलत है, क्योंकि पैरा में स्पष्ट लिखा है कि पूंजीवादी देशों में कुछ हद तक इंडिविजुअल स्वतंत्रता होती है, लेकिन साम्यवादी में बिल्कुल भी इंडिविजुअल फ्रीडम नहीं होती है, यानी कि पहला ऑप्शन गलत है और दूसरा सही है। यहाँ पर आप देखिए पहला ऑप्शन जो लिखा गया है A is false B is true, ये सही उत्तर होगा, यानी 124 का ऑप्शन नंबर वन सही होगा। पच्चीसवां प्रश्न है, which word is most similar in meaning to the word endeavours as used in the passage para one. यहाँ पर देखिए पैरा वन में एक लाइन लिखी गई है, this has been the pattern of man's endeavours for freedom throughout history, यानी कि जो लोगों का प्रयास था, यहाँ पर इंडेवर्स का मतलब होता है प्रयास, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे इन चारों ऑप्शन में जो सबसे सटीक है वह अटेम्प्ट्स है, क्योंकि अटेम्प्ट्स का मतलब भी प्रयास होता है और आपसे पर्यायवाची पूछा गया था, सिमिलर वर्ड्स पूछा गया था, ठीक है। तो 125 का ऑप्शन नंबर टू अटेम्प्ट्स इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, which word is the most opposite in meaning to the word shun as used in the passage para two. यहाँ पर पैरा टू में एक वर्ड यूज किया गया शन करके, एस एच यू एन, ठीक है। इसका अपोजिट आपसे पूछ रहा है, तो शन का मतलब ये होता है कि किसी को देख करके मुंह फेर लेना, किसी को देख करके मुंह मोड़ लेना इसका अर्थ होता है, और इसका अपोजिट होगा वेलकम करना, यानी कि जब आप किसी को देख करके मुंह फेर लेते हैं या फिर उसका वेलकम करते हैं, दोनों अपोजिट लग रहा है, ठीक है। यानी 126 का ऑप्शन नंबर तीन वेलकम इसका सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है which part of the following sentence contains an error. इसका अर्थ हुआ कि दिए गए वाक्य में कौन सा पार्ट गलत है। There is no doubt that hard work paves the way to success, यानी कि इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि कठिन परिश्रम सफलता की राह को सुनिश्चित करता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए पेव्स का मतलब होता है पक्का करना, सुनिश्चित करना। यहाँ पर देखेंगे आप चारों पार्ट में डी वाला पार्ट गलत लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर टू सक्सेस ना होकर के ऑफ सक्सेस होगा। Paves the way of success, यानी कि 127 का ऑप्शन नंबर 1 डी पार्ट गलत होगा। अगला प्रश्न है which of the following statement is not true. आपसे नॉट ट्रू पूछा है, कौन सा सत्य नहीं है। इस पैरा में आप देखेंगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, लाइन लिखी गई थी कि freedom is one of the most important factor in life. ठीक है, ये आपकी पहली ही लाइन लिखी गई है। और यहाँ पर तीसरा ऑप्शन देखिए, freedom is not one of the most important factor in life, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि पैरा के अनुसार फ्रीडम को सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर बताया गया है लाइफ का, यानी कि 128 का ऑप्शन नंबर 3 सही उत्तर होगा। 129 से लेकर के 135 तक आपको फिर से एक पैरा दिया गया है। यहाँ पर दो पैरा कवर किया गया है और दोनों से मिलाकर के 15 अंक के प्रश्न पूछे गए हैं। इस पैरा का मैं जल्दी से थीम बता देता हूँ। यहाँ पर हिमालय पर्वत की गुणगान किया गया है और वहाँ से विभिन्न प्रकार की नदियाँ जो निकल रही हैं वह कितने लोगों को बेनिफिट पहुँचा रही हैं और ग्लेशियर से हम लोग को या फिर जो वातावरण जो क्रिएट हुआ है हिमालय की वजह से, जो क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता उन सब के बारे में बताया गया है और कैसे 1000 मिलियन पीपल इससे बेनिफिट पाते हैं और ग्लेशरीज और साउथ एशिया में किस प्रकार से अपना प्रभाव छोड़ती है, इस सब के बारे में इसमें चर्चा की गई है। तो चलिए एक एक करके इस पर आधारित प्रश्नों को देख लेते हैं। 129 प्रश्न है, which of the following has not been mentioned in the passage. देखिए पहला लाइन है, the Himalaya provides us with highly productive ecosystem, ये इसमें मेंशन किया गया है। दूसरा है, the Himalaya provides water to more than one thousand million people, ये भी सही है, मैंने आपको पहले ही बताया सार के रूप में। और तीसरा है, the Himalaya irrigate millions of the hectares of land, ये भी बात सही है, ये भी मेंशन है। और चौथा है, the Himalaya from the lack the backbone of our tourism industry, ये बातें इसमें नहीं लिखी गई हैं, इसमें टूरिज्म का कोई भी बात नहीं लिखा गया, यानी कि 129 का ऑप्शन नंबर 4 गलत है और आपसे प्रश्न में भी गलत पूछ रहा है, तो ये 129 का ऑप्शन नंबर 4 इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of the following is false, मतलब निम्न में से कौन सा गलत है। दूसरा ऑप्शन देखिए, climate change has little effect on the Himalayas, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज होता है वह बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है हिमालय से, तो ये वाला ऑप्शन गलत है, बाकी सब सही है। आपसे फॉल्स पूछा है, यानी कि 130 का ऑप्शन नंबर 2 सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, what is the, what is no so special about the Himalayas in the state of Uttarakhand the Himalaya state has. देखिए यहाँ पर सभी बातों के बारे में चर्चा की गई है, लेकिन मिनरल्स के बारे में चर्चा नहीं की गई थी, यानी कि option number two huge mineral deposit इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि ये इसमें चर्चा नहीं हुआ है। 131 का ऑप्शन नंबर टू सही होगा। बात करते हैं 132वें प्रश्न की, which of the following words is most similar in the meaning of the word bounty. Bounty का सिमिलर वर्ड उदार होता है, ठीक है, बाउंटी का मतलब भी उदार होता है, और पहला ऑप्शन जो दिया गया है जनरेसिटी, इसका मतलब भी होता है उदारता, यानी कि 132 का ऑप्शन नंबर वन सही उत्तर होगा। और एसेट का मतलब होता है संपत्ति, सिंपैथी मीन्स होता है दया दिखाना, और एब्यूडेंस का मतलब ये होता है कि प्रचुरता के मा-, मात्रा से ये संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर वन 132 का जनरेसिटी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, which word is the opposite in meaning to the word benevolent. देखिए दोस्तों, बेनवोलेंट का मतलब ये होता है भलाई करने वाला, और इसका अपोजिट हो जाएगा मेलवोलेंट। ऑप्शन नंबर वन, 133 का ऑप्शन नंबर वन मेलवोलेंट इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, which part of speech is the underlined word in the following sentence. यानी दिए गए वाक्य में जो अंडरलाइन शब्द है वह कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, और वाक्य आपका है the area is home to dozens of perennial streams. दोस्तों यहाँ पर प्रीनियल का अर्थ ये होता है कि चिर स्थायी, ठीक है, यानी कि हिमालय का जो एरिया है वह बहुत से दर्जनों प्रवाहों, नदियों और झीलों का चिर स्थायी स्थान है, यानी घर है उसका, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्ट्रीम्स जो है वह एक नाउन है और उसकी विशेषता बताता है प्रीनियल, यानी कि चिर स्थायी स्ट्रीम, ठीक है, यानी कि जो स्थायी है वह, जो नदी है, जो धारा है, जो जल प्रवाह है वह चिर स्थायी है, यानी कि यहाँ पर सदियों से है। तो ये इसकी विशेषता बताता है नाउन की, और जो नाउन की विशेषता बताता है उसको बोलते हैं एडजेक्टिव, यानी कि 134 का ऑप्शन नंबर थ्री एडजेक्टिव इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, in the context of the passage which is the following is not true. ध्यान रखिएगा नॉट ट्रू पूछ रहा है, कौन सा असत्य है, ठीक है। Water should be centred, central to our thinking because, मतलब कि जल हमारे, अ, सेंट्रल में होना चाहिए जब हम किसी बात पर विचार करते हैं। देखिए क्यों होना चाहिए, तो यहाँ पर कभी भी इसको रिलीजियस से जोड़ करके नहीं देखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर option number तीन it is considered holy by most religions, ये पैरा में मेंशन नहीं है, यहाँ पर धर्म से जोड़ करके इसको नहीं देखा गया है, तो ये वाला ऑप्शन गलत है। प्रश्न में आपसे नॉट ट्रू पूछा है, यानी कि यही ऑप्शन 135 का तीसरा सही उत्तर होगा।
यहाँ से आपका पेडागॉजी का पार्ट शुरू होता है। आप लोग इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि पंद्रह अंक के प्रत्येक वर्ष सीटेट की परीक्षा में पेडागॉजी के प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, a teacher wants to create a language rich environment in her class, she should, यानी कि एक शिक्षिका है जो कि अपने क्लास में एक लैंग्वेज रिच वातावरण बनाने की कोशिश कर रही है, तो उनको क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन दिया गया establish a language lab in her class. देखिए लैंग्वेज लैब इस्टेब्लिश करने की बात हो रही है जो कि पॉसिबल नहीं है। हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं उसी को अवेलेबल करना होगा। प्राथमिक सरकारी विश्वविद्यालय स्कूलों में इतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं होते हैं कि आप उसको लैब में कन्वर्ट कर पाएँ उस पर्टिकुलर क्लास को, तो ये ऑप्शन गलत है। दूसरा है motivate parents to buy language games and activities. अब देखिए हमारे पास जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसी पर हमको फोकस करना होगा। आप पेरेंट्स को फोर्स नहीं कर सकते कि आप ये सामान खरीदिए, क्योंकि बहुत से पेरेंट्स गरीब भी होते हैं, ठीक है। आरटीई एक्ट आप देखेंगे तो उसमें जो, जो मेन स्ट्रीम से शामिल नहीं है उन अभ्यर्थियों को शामिल करने की बात की जा रही है, यानी कि जिनके रोजी रोटी पर भी बनी हुई है उनको हम लोग शामिल कर रहे हैं। जब उनके रोजी रोटी पर बनी हुई है तो हम उनके पेरेंट्स को फोर्स नहीं कर सकते कि आप इस बात के लिए पैसे खर्च करें, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। तीसरा है provides an opportunity where the language is seen, noticed and used by children, यानी कि हम लोग एक ऐसे वातावरण बनाने की बात कर रहे हैं, मौका देने की बात कर रहे हैं जिसमें छात्र लैंग्वेज को देख सकें, उसको नोटिस कर सकें, उसको फील कर सकें और उसको अपनी भाषा में यूज कर सकें, ठीक है। यानी कि एक इन्वायरमेंट हम लोग बना रहे हैं जिसमें अभ्यर्थी जिस लैंग्वेज को सीखना चाहता है उस पर वो फोकस कर पाए और उसको महसूस कर पाए। ये वाला ऑप्शन सबसे, सबसे सटीक है। चौथा ऑप्शन देखिए, ask students to use only English while communicating in the class with peers, यानी कि हम लोग ये बोल रहे हैं कि आप कक्षा में सिर्फ अंग्रेजी के बारे में ही चर्चा कर सकते हैं, उसी में कम्युनिकेट कर सकते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि प्राथमिक स्तर पर विभिन्न प्रकार के छात्र आते हैं जो कि मेन स्ट्रीम में शामिल भी हैं और जो वंचित रह गए हैं, यानी कि उनका जो मदर टंग है, हो सकता है कि आप जिस क्लास में इंग्लिश की बात कर रहे हैं हो सकता है कि वह इंग्लिश को ना समझ पाए, तो वह एक तरीके से डीमोटिवेटेड हो जाते हैं छात्र। तो आप इंग्लिश कंपलसरी नहीं कर सकते कि आप इसी में बात करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सबसे सटीक उत्तर होगा कि हम लोग उनको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करें ताकि वह लैंग्वेज को देख सकें, नोटिस कर सकें, महसूस कर सकें और उसका यूज कर सकें, ठीक है। हम उसको फोर्स नहीं करेंगे कि आपको यही करना है, यानी 136 का ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, literature for children is considered as reading. देखिए यहाँ पर लिटरेचर का मतलब होता है साहित्य, यानी कि literature for children is considered, यानी कि जो साहित्य व छात्रों के लिए किस प्रकार से स्वीकार किया जा सकता है। पहला है एडिशनल बर्डन ऑन रीडिंग। देखिए यहाँ पर बर्डन का मतलब होता है बोझ, यानी कि बोझ नहीं है लिटरेचर बच्चों के लिए, ये ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा देखिए ऑथेंटिक सोर्स ऑफ रीडिंग, ये ऑप्शन सही लग रहा है। तीसरा देख लेते हैं हिंड्रेंस मटेरियल फॉर, हिंड्रेंस का मतलब होता है बाधा, यानी कि ये भी ऑप्शन गलत है। और चौथा है इंस्पिरेशनल सोर्स, यानी कि प्रेरणा स्रोत के रूप में। यहाँ पर देखेंगे option number two authentic source, यानी कि प्रमाणिक सोर्स सबसे सटीक उत्तर होगा एक सौ सैंतीस का ऑप्शन नंबर टू। बात करते हैं एक सौ अड़तीस प्रश्न की, which one of the following is not a form of literature for children, यानी कि कौन सा निम्न में से कौन सा साहित्य का एक फॉर्म नहीं है आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए बच्चों की बात हो रही है तो पिक्चर बुक ये ऑप्शन सही है, ये पार्ट होता है क्योंकि पिक्चर्स के माध्यम से हम लोग छात्रों को पढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तीसरा ऑप्शन देखिए मिथ्स एंड लीजेंड्स, लीजेंड्स जो होते हैं वह फैक्ट्स पर बेस्ड होते हैं और मिथ जो होते हैं वह फैक्ट्स पर बेस्ड नहीं होते हैं, ठीक है। और चौथा ऑप्शन है tales of heroes of histories, यानी कि जो इतिहास के हीरो हैं उनको उनके बारे में बता करके, तो ये पहला, तीसरा और चौथा सही ऑप्शन है। जो दूसरा ऑप्शन है थिसोरस, जिसका अर्थ होता है कोश, यानी कि पर्यायवाची शब्द का कोश, ये बच्चों के लिटरेचर का एक पार्ट नहीं है, यानी कि अड़तीस का ऑप्शन नंबर टू इसका सही उत्तर होगा। अगला पार्ट देख लेते हैं, एक सौ उनतालीस है, which one of the following statement is not correct, ठीक है। यहाँ पे आपसे नॉट करेक्ट पूछ रहा है अबाउट प्रिंट रिच एनवायरनमेंट। जब आप स्कूल में जाते होंगे तो दीवारों पर विभिन्न प्रकार के कार्टून और कुछ ऐसे प्रेरक चित्र बने होते हैं स्कूलों में बच्चों के, जिनसे वह सीखते हैं, ठीक है। तो इस चित्र के बारे में पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है। पहला ऑप्शन दिया गया it consist of context based relevant material for children such as pictures, rhymes, stories etc. ये ऑप्शन सही है क्योंकि बच्चे के लिए पिक्चर ही बनाया जाता है ताकि वह उसको देखें और उसमें इंटरेस्ट लें, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देखिए, once the material is pasted on the walls, यानी कि एक बार अगर दीवार पर कोई चित्र बना दिया जाता है, it should not be removed for the whole session, तो वह पूरे सत्र के लिए उसको हटाया नहीं जा सकता, जो कि गलत है। अब अगर एक बार चित्र बना दिया गया तो उसको कितनी बार भी स्कूल प्रशासन के द्वारा हटाया जा सकता है, तो दूसरा ऑप्शन गलत लग रहा है, ठीक है। आगे देखें, pictures posters give children an opportunity to talk about things, persons and happenings, तो ये ऑप्शन सही है। और चौथा है encourage children to create their own poems, posters, stories etc and display them in the class, ये भी ऑप्शन सही है। तो दूसरा ऑप्शन जो था जिसको एक बार चित्र बनाने के बाद से नहीं हटाया जाता पूरे सत्र के लिए, ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। आपसे प्रश्न में गलत ही पूछा है, तो एक सौ उनतालीस का ऑप्शन नंबर टू इसका सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, a teacher gives a task of dialogue completion to class fifth students, the role of this task in language learning will be. यानी कि जब आप देखते हैं कि छात्रों को कुछ एक वाक्य में कुछ शब्द बोल दिए जाते हैं और बाकी शब्द छोड़ दिए जाते हैं शिक्षक के द्वारा और उनको बोला जाता है कि आप इस वाक्य को कंप्लीट कीजिए, तो वहाँ पर शिक्षक ये जानना चाहता है और उनको ये सुविधा देता है कि बातों के माध्यम से, बातचीत के माध्यम से वह लैंग्वेज में प्रैक्टिस करके उस पर कमांड पा सके, ठीक है। यानी कि उनको अवसर दिया जाता है कि वह उस पर्टिकुलर लैंग्वेज में कमांड पाए और बोलचाल की भाषा में जो कुछ भी वर्ड्स वहाँ पर सटीक बैठ रहे हैं उनको वह प्रयोग कर सके। तो ये आप देखेंगे ऑप्शन नंबर टी थर्ड है, to facilitate conversation by giving specific language practice using formulaic expressions, यानी 140 का ऑप्शन नंबर 3 इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, using realia in the language class mean bringing. देखिए रियलिया का मतलब ये होता है कि रियल ऑब्जेक्ट्स और टीचिंग एड्स का प्रयोग करके बच्चों को पढ़ाया जाए। जैसे मान लीजिए कि अगर हमें कलर पढ़ाना है तो लाल रंग पढ़ाने के लिए हम लोग लाल गुलाब की पंखुड़ी का यूज कर सकते हैं। ये रियल ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, यानी कि जो प्रत्यक्ष रूप से मौजूद हैं उनके सहारे से अगर छात्रों को पढ़ाया जाता है तो वो होता है रियलिया, ठीक है। तो option number two real objects as teaching aids इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, the multilingual nature of the Indian classroom must be used as resource so that, यानी कि जब प्राथमिक स्तर पर बहुत से भाषाओं का प्रयोग किसी एक कक्षा में किया जाता है तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, ठीक है। तो देखिए जब भी बच्चा प्राथमिक में एडमिशन लेता है तो वह विभिन्न प्रकार के क्षेत्र से आता है जो कि मुख्य धारा में भी शामिल हो सकते हैं या फिर वंचित क्षेत्र से भी हो सकते हैं, जो कि हो सकता है कि हिंदी आप यूज कर रहे हैं या फिर अंग्रेजी यूज कर रहे हैं तो वह उसमें अपने आप को ना ढाल पाए उस लैंग्वेज में, क्योंकि हो सकता है कि उसकी मदर टंग भोजपुरी हो या फिर कोई अदर लैंग्वेज हो, तो हो सकता है कि हिंदी अंग्रेजी देख करके वो घबरा जाए। तो कक्षा का माहौल ऐसा होना चाहिए कि बच्चे की भाषा कोई भी हो, हिंदी हो, अंग्रेजी हो, उर्दू हो या फिर फारसी हो, एक ऐसा इन्वायरमेंट हो जिसमें वह भयभीत महसूस ना करे और अपने आप को उस वातावरण में ढाल सके। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर वन है every child feels secure and accepted, यानी कि प्रत्येक छात्र इसमें सिक्योर फील करे अपने आप को और अपने आप को उसमें एक्सेप्ट करा पाए, उस वातावरण में अपने आप को ढाल पाए, यानी कि 142 का ऑप्शन नंबर वन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, an English text book for class one starts with pictures, poems, stories and ends with alphabets in the end. Which approach does this kind of arrangement reflects in language pedagogy?
यहाँ पर आप देखेंगे कि बच्चे को जो वर्ण है, ए अल्फ़ाबेट है जिसको वर्ण बोलते हैं, ए बी सी डी, इसको सबसे बाद में पढ़ा जा रहा है, ठीक है। सबसे पहले इनको पिक्चर्स दिखाए जा रहे हैं बुक में, उसके बाद से पोएम्स और स्टोरीज यानी कहानियाँ बताई जा रही हैं, और सबसे बाद में अल्फ़ाबेट्स की जानकारी दी जा रही है। यानी कि आप देखेंगे कि टॉप टू डाउन अप्रोच का इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी कि सबसे पहले उनको वर्णों को ना पढ़ा करके सबसे पहले उनको कहानियाँ, कविताएँ ये सब पढ़ाई जा रही हैं। यानी कि सबसे पहले उनको वाक्य, पैराग्राफ बताया जा रहा है, उसके बाद वाक्य बताया जा रहा है, उसके बाद शब्द बताया जा रहा है और सबसे लास्ट में वर्ण की जानकारी दी जा रही है। ये होता है टॉप डाउन अप्रोच, यानी कि 143 का option number three top down approach इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, while checking the notebooks the teacher observe that a child has repeatedly made some errors in writing such as reverse image as B D M W, the child showing the sign of, यानी कि कोई एक छात्र है जिसको शिक्षक जब नोटबुक चेक कर रहा है तो वो बार बार देख रहा है कि वह बी को डी बना रहा है और एम को डब्लू बना रहा है, यानी कि इमेज उसके माइंड में थोड़ा सा स्किप हो रही है। बी जब आप बनाएंगे तो वह डी के जैसा दिखता है स्मॉल में, और जब एम बनाएंगे तो वह डब्लू की तरह दिखता है। तो बच्चा बार बार ये गलती कर रहा है, तो यह किसका उदाहरण है? तो यह है लर्निंग डिसेबिलिटी का, यानी कि वह अधिगम सही रूप से नहीं कर पाया है, लर्निंग डिसेबिलिटी है। 144 का ऑप्शन नंबर थ्री लर्निंग डिसेबिलिटी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, a teacher is telling a story with action and gestures to class third student. After this she asked them to draw picture on the story in the groups. Why do you think she asked them to draw picture on the story? इसका अर्थ ये हुआ कि कक्षा तीन के छात्रों को पढ़ाते हुए एक शिक्षिका ने एक कहानी सुनाया पूरे एक्शन के साथ और पूरे हाव भाव के साथ। जेस्चर्स मीन्स होता है हाव भाव, ठीक है। उसके बाद से उन्होंने बच्चों को इस पर आधारित कुछ पिक्चर्स बनाने के लिए बोले ग्रुप में, ठीक है। तो वह पिक्चर्स क्यों बनाना चाहती थी? तो इसका सही उत्तर होगा कि वह जानना चाहती है शिक्षिका कि बच्चे कहानी को किस हद तक समझे हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर थ्री में दिया गया, she wanted to assess their comprehension of story. Assess का मतलब होता है मूल्यांकन करना, आकलन करना, ठीक है। और कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है समझ, यानी कि बच्चे कहानी को कितना समझे हैं वह चित्रों के माध्यम से उसका मूल्यांकन करना चाहती हैं। 145 का ऑप्शन नंबर थ्री सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, active vocabulary consist of words which are, यानी कि जो सक्रिय शब्दावली है वह निम्न में से किस से मिलकर के बनी होती है। यानी कि जब आपके पास कोई शब्दकोश है तो उसमें जो शब्द है आप बार-बार बोलचाल की भाषा में अगर शब्दों को यूज करते जाते हैं, यानी कि आपके पास वो शब्दावली आपके शब्दकोश में रखी हुई है, यानी कि बार-बार आप सक्रिय रूप से उस शब्दावली को रिपीटेडली उसको यूज कर पा रहे हैं, यानी कि यूज्ड फ्रिक्वेंटली इसका सही उत्तर होगा। 146 का ऑप्शन नंबर थ्री यूज्ड फ्रिक्वेंटली। अगला प्रश्न है the major aim of teaching poetry is, यानी कि कविता पढ़ाने का सबसे प्रधान एम क्या होता है? तो इसका सही उत्तर होगा option number two enjoyment and appreciation. Enjoyment and appreciation option number two इसका सही उत्तर होगा। बात करते हैं 148 प्रश्न की, मॉर्फेम इज द, तो दोस्तों मॉर्फेम जो होता है वह एक शब्द या शब्द का एक भाग होता है, हिस्सा होता है, जिसका अपना खुद का अर्थ होता है, लेकिन जब हम उसको तोड़ देते हैं तो उसका अर्थ नहीं निकलता है। जैसे कि आप समझिए, अगर मैं बोलूं कैट, ठीक है, तो कैट एक मॉर्फिम है, कैट एक शब्द है और ये एक मॉर्फिम है क्योंकि इसका अर्थ है बिल्ली, ठीक है। लेकिन जब आप इसको तोड़ देंगे, जब सी ए और फिर टी कर देंगे, यानी दो भागों में तोड़ दे रहे हैं, एक पहला पार्ट सी ए हो गया और दूसरा पार्ट टी हो गया, तो अब इन दोनों का अलग-अलग कोई भी मतलब नहीं है। तो मॉर्फिम का मतलब यही होता है कि मॉर्फिम एक शब्द है या शब्द का एक पार्ट है जिसका अपना तो मतलब होता है, लेकिन जब उसको हम और ज़्यादा तोड़ते हैं तो उसका अर्थ खत्म हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे option number two, smallest unit of meaning that can not be broken, यानी कि सबसे छोटा अर्थ जिसको अब हम ज़्यादा उससे ज़्यादा तोड़ नहीं सकते हैं, यानी कि उसका अर्थ खत्म हो जाएगा। यानी कि 148 का option number two smallest unit of meaning that can not be broken up सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, a teacher of class second uses learners knowledge and language to build a bridge between his mother tongue and English language teaching. Here teachers language is used in teaching English as, यानी कि जो अध्यापिका है कक्षा दो की, वह क्लास के बच्चों के नॉलेज और इंग्लिश के बीच में एक ब्रिज मदर टंग यूज कर रही है। तो ये जो मदर टंग है वह किस प्रकार से कंसीडर किया जाएगा? देखिए, जब भी छात्रों को अंग्रेजी पढ़ाया जाता है तो उनके मातृभाषा में उसका ट्रांसलेशन किया जाता है ताकि वह उसको अच्छे से एक्वायर कर पाएँ। तो जो मदर टंग है वो यहाँ पर रिसोर्स के रूप में यूज हो रहा है, यानी कि संसाधन के रूप में यूज हो रहा है। जो भी छात्रों के पास पहले से एक्वायर्ड नॉलेज है जिस लैंग्वेज की, मदर टंग जो भी होगा, उसमें हम उसको ट्रांसलेट करके उसको बता पा रहे हैं, यानी कि वह उसका रिसोर्स है, उसका संसाधन है, उसकी मदर टंग। तो यहाँ पर एक सौ उनचास का ऑप्शन नंबर थ्री रिसोर्स इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, B I C S stands for, तो ऑप्शन नंबर चार बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेटिव स्किल्स इसका सही उत्तर होगा। 150 का ऑप्शन नंबर चार। दोस्तों यहाँ पर ENGLISH PART पूरा कवर हो गया। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा, और इस पेपर के अन्य पार्ट्स को देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।